आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए और मैं आशा करती हूँ कि आप सब भले चंगे हैं, आनंदित हैं और परमेश्वर की उपस्थिति में बने हैं। आइए मिलकर हम विश्वास वचन की घोषणा करेंगे। मेरे साथ मिलकर कहें, परमेश्वर मुझे बढ़ाएगा, परमेश्वर मुझे आशीष देगा, वो मेरे नाम को महान करेगा और मैं दूसरों के लिए आशीष का कारण होऊँगा। आमीन। आइए मिलकर एक गवाही सुनेंगे, उसके बाद हम वचन और प्रार्थना की ओर जाएँगे। आप हमारे साथ में बने रहिए।
सभी को जय मसीह की। मेरा नाम नेहा सिंह। मेरी गवाही ये है कि हमारा रिश्ता टूटने पर था। हमने सिस्टर Amrita masih के प्रेयर सेंटर में कॉल की और उन्होंने हमारे लिए प्रार्थना की। हमारा रिश्ता बचा लिया गया। परमेश्वर का दिल से कोटि कोटि धन्यवाद करते हैं और सिस्टर Amrita masih की पूरी टीम का भी कोटि कोटि धन्यवाद करते हैं।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हो सकता है आपसे जीवन में कोई गलती हो गई जिसके कारण लोग आपको तुच्छ समझते हैं, जिसके कारण लोग आप पर दोष लगाते हैं, या फिर लोगों ने आपका नाम रख लिया है कि आप ये हैं, आप गलती करने वाले हैं, या फिर लोगों ने आपको एक नेम टैग दे दिया हो, आप पर एक टाइटल लगा दिया हो कि ये व्यक्ति तो ऐसा है। तो आज शाम में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि हो सकता है लोग आपको गलत समझते हों, लोगों ने आपको एक टाइटल दे दिया है, लेकिन यदि आप परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं तो परमेश्वर उस टाइटल को आपके जीवन से दूर कर देगा और आपको अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल भी करेगा और परमेश्वर की नजरों में आप तुच्छ नहीं होंगे। परमेश्वर की नजरों में आप तुच्छ नहीं हैं, परमेश्वर की नजरों में आप अनमोल हैं, परमेश्वर की नजरों में आप उसके प्रिय जन हैं। इसलिए दोस्तों, लोगों की बातों को सुनकर अपने आप को तुच्छ ना समझे, लोगों की बातों को सुनकर अपने आप को वो ना समझे जो लोग आपको समझ रहे हैं, बल्कि अपने आप को वो समझे जो परमेश्वर आपके लिए कहता है। परमेश्वर आपके लिए क्या कहता है कि आप उसके प्रियजन हैं, आप उसकी संतान हैं, आप धर्मी जन हैं। उसने आपके गुनाहों को मिटा दिया है, उसने आपकी गलतियों को माफ कर दिया है। अब वो उन्हें याद नहीं करता, आप भी उन्हें याद न करें। हम लोग थोमा के जीवन में देखते हैं, जब प्रभु यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे, चेलों ने यीशु मसीह को देखा और जब थोमा को इस बात का पता चला, जब चेलों ने थोमा से इस बात को कहा, तो थोमा ने कहा कि जब तक मैं उसकी हाथों में अपनी उंगलियां न डाल लूं, जब तक उसके पंजर को मैं छू न लूं, तब तक मैं यकीन नहीं करूंगा। यानी कि जब तक मैं स्वयं अपनी आंखों से न देख लूं कि वो यीशु ही है, तब तक मैं यकीन नहीं करूंगा। यानी कि उसने संदेह किया, यहां पर उसने डाउट किया।
और जानते हैं कि आज तक थोमा के विषय में प्रचार किया जाता कि वो संदेह करने वाला व्यक्ति, उसको एक टाइटल मिल गया, एक टाइटल लोगों ने उसके ऊपर लगा दिया कि वो संदेह करने वाला व्यक्ति था, जबकि पूरी बाइबल में उसने केवल यही एक संदेह किया है, बाकी तो उसने भी बहुत बड़े-बड़े काम किए। वही थोमा जिसके लिए लिखा है कि उसने संदेह किया, जिसके लिए आज भी लोग ये प्रचार करते हैं कि वो संदेह करने वाला था, वही थोमा इंडिया में आया, वही थोमा भारत आया और उसी थोमा ने प्रभु यीशु मसीह का प्रचार, प्रभु यीशु मसीह का नाम इस इंडिया में, इस देश में, हमारे देश में, भारत में लेकर के आया। वही थोमा जिसके विषय में संदेह करने वाला लिखा है, जिसके विषय में आज तक प्रचार किया जाता वो संदेह करने वाला था। तो फर्क नहीं पड़ता लोगों ने आपको क्या कहा है, फर्क नहीं पड़ता कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि आप परमेश्वर में कितना विश्वास करते हैं। और यदि आप भरोसा करते हैं तो परमेश्वर आपको इस्तेमाल करेंगे, परमेश्वर आपको अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल करेंगे। हो सकता है आज लोग आपको गलत समझ रहे हों, लेकिन आप बिल्कुल भी घबराए नहीं, बिल्कुल भी डरे नहीं। आप परमेश्वर पे भरोसा रखें, परमेश्वर उन्हीं के सामने आपको आगे बढ़ाएगा, उन्हीं के सामने आपको शिरोमणि ठहराएगा, उन्हीं के सामने आपको प्रतिष्ठित करेगा। यदि आपका भरोसा परमेश्वर पर बना रहा तो वो निश्चय अपनी योजना के तहत आपको आपके जीवन के हर एक क्षेत्र में आगे बढ़ाएगा, इस्तेमाल करेगा। इसका मतलब ये नहीं कि लोग आपको गलत कह रहे हैं तो आप वास्तव में गलत हो गए, आप बाहर निकलना बंद कर देंगे। नहीं, ऐसा नहीं है। लोगों को कहने दो, वो जो कुछ कहते हैं, परमेश्वर का वचन क्या कहता है वो मायने रखता है। परमेश्वर का वचन आपके लिए क्या कहता है वो मायने रखता है। लोग आपको पापी समझते हैं, लेकिन परमेश्वर का वचन आपको धर्मी कहता है। तो आपको किसकी बातों पर भरोसा करना चाहिए, परमेश्वर की या फिर लोगों की? और यदि आप परमेश्वर की बात पर भरोसा करेंगे तो परमेश्वर थोमा की तरह आपको भी दुनिया की छोर तक इस्तेमाल करेगा, शिरोमणि ठहराएगा। आज इंडिया में, भारत में यीशु का नाम है तो केवल थोमा की वजह से वो यहां सुसमाचार को लेकर के आया। यदि वो नहीं आता तो शायद आज हम यीशु को नहीं जानते, लेकिन वो आया इसलिए हम यीशु को जानते हैं। तो आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूंगा, लोगों के कहने पर अपने आप को तुच्छ न समझे। आप परमेश्वर के चुने हुए हैं, अभिषिक्त जन हैं, आप परमेश्वर के धर्मी जन हैं, आप पापी नहीं हैं, आप तुच्छ नहीं हैं, आप उसके चुने हुए हैं, आप राजपदधारी याजकों के समाज हैं, आप उसके प्रिय जन हैं, आप उसके बेटे और बेटियां हैं।
सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत से आशीष दे। आमीन।
इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान हमारे प्यारे पिता, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं प्यारे यीशु। सच में मेरे परमेश्वर, ये सुंदर सी शाम, ये सुंदर सा पल परमेश्वर पिता हम सब भाई बहनों के जीवन में प्रभु तूने जोड़ा है पिता। आज की शाम में प्रभु देश विदेशों से प्रभु जगह जगहों से प्रभु तेरे लोग तुझसे प्यार करते हैं, इस संगति के सहभागी बने हैं प्रभु यीशु के नाम से प्रभु आज आपकी उपस्थिति से भर जाएं, पवित्र आत्मा का अभिषेक उन पर उतर आए पिता। हर प्रकार का डिस्टर्बेंस, डाइवर्ट करने वाली बातों को यीशु के नाम से हम दूर करते हैं प्यारे पिता। इस समय प्रभु पवित्र आत्मा हर एक के ऊपर आप कंट्रोल लीजिए प्रभु। ये संपूर्ण मन से प्रभु जी पूर्ण समर्पण के साथ में प्रभु तेरी उपस्थिति में बैठ सके। परमेश्वर पिता मैं धन्यवाद करती हूँ कि आप हमारे साथ में हैं पिता, हमारी प्रार्थनाओं को सुनने के लिए तैयार हैं यीशु। आपका वचन कहता है कि आप प्रार्थना सुनकर उसका उत्तर देते हैं पर-, परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु, आपके कान प्रभु धर्मी जन के प्रार्थना की ओर प्रभु आपके कान लगे होते हैं यीशु। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर पिता आज की सुंदर शाम में प्रभु आपके बेटे बेटियों के लिए पिता। इस समय प्रभु बहुत से भाई बहन है प्रभु जो अपनी परेशानियों में, अपनी समस्या में, अपने दुख में, अपनी चिंताओं में और बहुत सारे स्ट्रगल से और बहुत सारे विरोध से होकर गुजर रहे हैं पिता। यीशु के नाम से प्रभु इन सारी बातों को उनके जीवन से कैंसिल आउट करते हैं। इन सारी बातों से प्रभु यीशु के नाम से वो छुटकारा पाए। धन्यवाद करते पिता। आज की शाम में मेरे प्रभु आपने अपने वचन से हमसे बातचीत किया पिता, हमें हमारा आत्मिक भोजन दिया प्रभु। हर एक जन प्रभु जो आत्मा में भूखा और प्यासा था प्रभु तूने अपने वचन से उनसे बातचीत किया और उनकी जो नीड है, उनकी जो जरूरत है, इस वचन के अनुसार प्रभु तूने पूरी की। हाँ परमेश्वर पिता, जिस प्रकार प्रभु जी आज प्रभु लोग प्रभु निराश हो गए हैं पिता, वो हताश हो गए हैं प्रभु, जब लोग उन्हें, लोगों ने प्रभु उनके नाम के आगे टाइटल जोड़े हैं, उन्हें नेम टैग दिया है। हाँ परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर पिता, जब लोग कहते हैं कि ये कामचोर है, ये पियक्कड़ है, ये, अ, इसका कैरेक्टर खराब है, ये कैरेक्टरलेस है, बहुत से ऐसे अ, नाम परमेश्वर प्रभु तेरे लोगों को दिए गए हैं परमेश्वर, जिसको सोचकर, जिसे सुनकर प्रभु हर दिन इरिटेट हो रहे हैं, हर दिन निराश हो रहे हैं, हर दिन उनका कॉन्फिडेंस लेवल जीरो हो रहा है पिता, हर दिन प्रभु यीशु मसीह उनके अंदर हेजिटेशन बढ़ता चला जा रहा है। मैं प्रार्थना करती हूँ प्यारे खुदावंद यीशु मसीह, आपने उन्हें एक नेम दिया है, आपने एक आइडेंटिटी दी है, आपने एक टाइटल प्रभु हम सबको दिया है और वो सबसे सर्वोत्तम टाइटल है परमेश्वर पिता। तूने कहा है कि तुम मेरे बेटे और बेटियां हो। धन्यवाद परमेश्वर इस सौभाग्य के लिए परमेश्वर जो तूने हमारे जीवनों में दिया पिता। तूने हमें एक रिश्ता दिया, अपनी बेटी और अपना बेटा परमेश्वर बनाकर प्रभु आपने हमें ये टाइटल, आपने हमारे नेम के आगे ये टैग दिया है परमेश्वर। हम आनंदित हैं परमेश्वर पिता की दुनिया प्रभु जो आपके लोगों को नाम नेम टाइटल दे रही है पिता, उसे प्रभु अपने जीवन से दूर करने पाए और परमेश्वर जो तूने प्रभु उन्हें टाइटल प्रभु तूने दिया है उसे वो एक्सेप्ट करने पाए पिता, इस टाइटल को लेकर आनंदित होने पाए पिता। जितने लोग प्रभु आज प्रभु यीशु मसीह इंफीरियरिटी का जीवन जी रहे हैं, यीशु के नाम से वो इंफीरियरिटी इनके लाइफ से चली जाए। हर प्रकार के जो गलत नाम टाइटल है यीशु मसीह के नाम से हम इनके जीवन से दूर करते हैं। प्यारे परमेश्वर इस समय हर एक के कॉन्फिडेंस लेवल को आप करें परमेश्वर, हर एक के हेजिटेशन को आप दूर करें परमेश्वर पिता, हर एक के फेथ को इंक्रीज करें परमेश्वर पिता, क्योंकि प्रभु ये तेरे लोग हैं प्रभु जी जिन्हें प्रभु आप बढ़-, बढ़ते हुए देखना चाहते हैं। आपने कहा है कि मेरे बेटे और बेटियां हैं, तुम राजपदधारी याजकों का समाज हो, तुम मेरी पवित्र प्रजा हो। आपने कहा है परमेश्वर पिता, इतने सुंदर टाइटल प्रभु तूने इन भाई बहनों को, हर एक जन को जो तेरे नाम पर विश्वास करता है उन्हें दिए हैं परमेश्वर पिता। प्यारे खुदा, यदि आज परमेश्वर पिता कुछ गलतियों के कारण प्रभु जब लोगों ने इनकी नाम धराई करी है, परमेश्वर तेरा वचन कहता है कि मैं तेरे नाम धराई को दूर करूंगा और उसके बदले दुगना भाग तुझे दूंगा। परमेश्वर पिता इनकी नाम धराई को दूर करे और इन्हें दुगना भाग और दुगना आदर परमेश्वर आप इन्हें दे मेरे प्रभु, क्योंकि आप समय को बदलना जानते हैं, सिचुएशन को बदलना जानते हैं, परिवर्तन करना जानते हैं प्रभु। इन लाइफ, इनके लाइफ में, इनकी फैमिली में, इनके बच्चों के लाइफ में आज प्रभु यदि ऐसे सिचुएशन से होकर गुजर रहे हैं प्रभु, जब लोग इनकी नाम धराई कर रहे हैं, लोगों ने टाइटल इन्हें दिए हैं, लोगों ने इन्हें नेम टैग दिए हैं, लोग प्रभु इन्हें गलत गलत शब्द से पुकारते हैं, तो प्रभु यीशु के नाम से आज उन लोगों के सामने ही परमेश्वर आप इन्हें प्रतिष्ठित करें, आप इन्हें सम्मानित करें, आप इन्हें आदर दें मेरे प्रभु। और प्रभु तेरे लोग ऊंचे पदों पर नियुक्त हों और जो लोग इन्हें गलत बोलते उन्हीं लोगों के मुंह से परमेश्वर प्रभु तेरे बेटे बेटियों को तारीफ और आदर मिलने पाए प्रभु। ऐसा होने में आप सहायता और मदद करें परमेश्वर पिता। धन्यवाद प्रभु। आज इनके परिवार में जो प्रॉब्लम्स हैं, यीशु के नाम से उन प्रॉब्लम्स को हम जाने की आज्ञा देते हैं। लड़ाई झगड़े, कलेश, मारपीट, दुष्ट के कार्य, वो मन मिटाव, वो आपसी कलेश प्रभु जो परिवारों में माता पिता बच्चों के बीच में, फैमिली मेंबर्स के बीच में प्रभु जी रिश्ते टूट रहे हैं प्रभु, डिवोर्स तक बात पहुंच गई है, रिलेशनशिप बिगड़ते चले जा रहे हैं। यीशु नासरी के नाम से उन परिवारों के लिए शांति, मेल मिलाप, प्रेम और एक दूसरे के लिए प्रभु आपके अनुग्रह को वहां पर चाहते परमेश्वर पिता। प्यारे खुदा इनका परिवार खुशहाल परिवार दिखने पाए परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु इनके बच्चे जो गलत रास्ते में है, एडिक्शन में है, यीशु नासरी के नाम से वो एडिक्शन इन्हें छोड़कर जाए हम आज्ञा देते हैं। बुरी संगति छोड़कर चली जाए, इन भाई बहनों को छोड़कर वो बुरी संगति जाए मेरे प्रभु। इनका लाइफस्टाइल, इनका चाल चलन, इनका व्यवहार, इनके थॉट्स यीशु के नाम से चेंज होने पाए पिता। थैंक यू फादर, धन्यवाद परमेश्वर। जितने लोग दुष्ट आत्मा से ग्रसित हैं उन दुष्ट आत्माओं को हम आज्ञा देते हैं इनके परिवार और इन भाई बहनों के जीवन से जाओ यीशु के नाम से हम तुम्हें आज्ञा देते हैं, जाओ यीशु नासरी के नाम से हम आज्ञा देते हैं। धन्यवाद। हर एक बीमारी जो इनके शरीरों में है, तकलीफ, घाव, चोट, ऐसी बीमारियां जो बहुत ज्यादा गंभीर होती चली जा रही हैं, यीशु के नाम से आज उन जगहों पर हाथ रखें जहां आप, आपको दर्द है, जो भी बीमारी है उसे सोचकर आज्ञा दें यीशु के नाम से। हर एक वो रोग, वो चोट, वो घाव जो इनके शरीर में लगा है, जहां पर इन्होंने अपने हाथ को रखा है, यीशु मसीह तेरा वचन कहता है बीमारों को चंगा करो। इसी वक्त प्रभु हम अपने हाथों को बढ़ाते हैं पिता, और प्रभु तेरे लोगों के ऊपर तू अपने सामर्थ्य हाथ को बढ़ा और ये चंगे हो जाए यीशु के नाम से। Be healed in the name of Jesus. Body organs, internal organs चंगे हो जाओ यीशु के नाम से। हर प्रकार की बीमारियां जाओ यीशु के नाम से। Cancer, paralyse, tumour, BP, sugar की बीमारी, अ, जो चल फिर नहीं सकते, जो देख और बोल नहीं सकते, जो सुन नहीं सकते, जो मेंटली डिस्टर्ब हैं, be healed in the name of Jesus. चंगे हो जाओ यीशु के नाम से। धन्यवाद। हर एक बीमारी को जाने की आज्ञा देते हैं, हर एक दुर्बलता को जाने की आज्ञा देते हैं, हर प्रकार के इन्फेक्शन को जाने की आज्ञा देते हैं। गुप्त रोग नष्ट हो जाए, पाइल्स की बीमारी नष्ट हो जाए, फिस्टुला, फिशर यीशु नासरी के नाम से नष्ट होने पाए। थैंक यू फादर, आपने छुआ और चंगा किया। आज रात में प्रभु आपके लोगों के लिए अच्छी नींद को मांगते पिता, जो चिंतित रहते हैं, व्याकुल रहते हैं, सोच विचार करते हैं प्रभु, अपने बच्चों के लिए सोच रहे हैं, उनके फ्यूचर के लिए सोच रहे हैं, अपने मैरिज के लिए, अपने संतान के लिए प्रभु, बहुत सी बातों के लिए सोच रहे हैं प्रभु। आज इन सारी सोच विचारों को दूर करें पिता, और परमेश्वर ये अपनी सारी चिंताओं को तेरे ऊपर डालने पाए, क्योंकि तुझे इनका ध्यान है परमेश्वर पिता। प्यारे, प्यारे प्रभु, आज रात में अच्छी नींद से सोएं प्रभु, कल का दिन तेरे साथ में देखें, और जो भी चिंता है, बेचैनी है, डर है, घबराहट है, दुष्ट के पैनिक अटैक है, यीशु के नाम से हम उन्हें दूर करते हैं। धन्यवाद करते पिता, आपने प्रभु हर एक जन की प्रार्थना को सुना है, जितनों ने अपनी प्रार्थना आज यूट्यूब कमेंट्स में भेजा है प्रभु धन्यवाद। उन एक एक जन की प्रार्थना तूने सुनी है, उनके जीवन में आप कार्य कर रहे हैं और उन्हें बढ़ा रहे हैं पिता, मैं धन्यवाद करती हूँ। हर एक जन प्रभु तुझ में बढ़ता चला जाए, जिनका अभी तक मैरिज नहीं हुआ है उन्हें प्रभु, उन्हें अच्छी जॉब नहीं मिली है प्रभु, या फिर अभी तक संतान नहीं हुई है प्रभु, उन्हें ब्लेस करते कि प्रभु रास्ते खुल जाएं यीशु के नाम से खुदा। और प्रभु जो लोग प्रभु इनकी नाम धराई करते हैं, जिन भाई बहनों की नाम धराई होती है प्रभु, जिस कारण प्रभु जी वो लोगों से मिलना बंद कर दिया है, जिस कारण प्रभु उन्होंने अपने आप को कमरे में बंद कर दिया, जिस कारण प्रभु डिप्रेशन में चले जा रहे हैं, प्रभु यीशु मसीह आजाद करें इन बातों से, तेरे लोग उत्साहित होने पाए, वो घरों से बाहर निकलने पाए, वो एक्साइटेड होने पाए, क्योंकि वो परम प्रधान सर्वशक्तिमान की संतान है। ये नेम टाइटल प्रभु तूने दिया है परमेश्वर पिता। थैंक यू फादर, धन्यवाद आपने हमारी प्रार्थनाओं को सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। यीशु के नाम से हम इस विनती प्रार्थना को मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।